Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के साथ महाशिवरात्रि के दिन पूजन में क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता होगी, हमें पूजा के लिए क्या-क्या सामान चाहिए होगा, तो वो सारा सामान आपको दिखाने वाली हूँ। इसके लिए हमें सबसे पहले जल का एक लोटा चाहिए होगा, क्योंकि कुछ हो ना हो हमारे पास जल से ही हम खाली अभिषेक कर सकते हैं शिव जी का। शिव जी को जल का अभिषेक अत्यंत प्रिय है। इस जल के लोटे में आप थोड़ा सा गंगा जल भी ऐड कर लें। और इसके बाद दूसरा सामान हमें चाहिए होगा पंचामृत। पंचामृत में मैंने दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पांचों चीज़ों को मिला लिया था और गंगा जल भी थोड़ा सा मिक्स कर लिया था। आप चाहें तो पांचों चीज़ों से अलग-अलग अभिषेक कर सकते हैं शिव जी का। और इसके बाद अब हमें ये सफ़ेद चंदन शिव जी के लिए चाहिए होगा। और इसके बाद ये पीला चंदन, पीले चंदन से हम सभी को टीका लगाएंगे, शिव जी को सफ़ेद चंदन से। अगर नहीं है आपके पास सफ़ेद चंदन तो पीले चंदन से भी काम चल सकता है। इसके बाद रोली चाहिए होगी, हल्दी, रोली हल्दी हमें पार्वती माता पे चढ़ाने के लिए चाहिए होगी। फिर इसके बाद ये मेहंदी ले लेंगे। आज के दिन शिव विवाह हुआ था तो पार्वती माता के चरणों में हाथों में लगाने के लिए मेहंदी ले लेंगे। फिर ये गुलाल ले लेंगे और थोड़े अक्षत ले लेंगे। इसके बाद हम ये मोली ले रहे हैं। मोली मैंने लाल ली है, पीली ली है। गठबंधन के लिए भी हमें मोली चाहिए होगी। और फिर ये गणपति जी को और शिव जी को समर्पित करने के लिए हमने जनेऊ लिया है। अगर आपके पास जनेऊ नहीं है तो इस तरह से कच्चा सूत आता है, उसको आप छः बारी लपेट कर भी चढ़ा सकते हैं। फिर इसके बाद ये देखिए हमें इस तरह से घी का दीपक चाहिए होगा। आप चाहें तो मिट्टी का दिया भी ले जा सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है सामान काफ़ी कुछ ले जाते हैं और भूल जाते हैं हम। तो ये देखिए फिर इस तरह से अबीर ले लिया है मैंने। अबीर अब बड़ी आसानी से ही आपको किसी भी शॉप पे, किराना शॉप पे मिल जाएगा। और इस तरह से एक दीपक लिया है कपूर की आरती के लिए। भगवान शिव को कपूर की आरती अत्यंत प्रिय है। और ये देखिए फिर इत्र ले लेंगे हम। आप चाहें तो ये चंदन, हल्दी, रोली वगैरह को चौघड़ा में भी अरेंज कर सकते हैं। फिर इस तरह से धूप बत्ती ले लेंगे हम और माचिस ले लेंगे। और अगर आप वहाँ पर बैठकर जप करेंगे शिव परिवार के समक्ष तो इस तरह से एक रुद्राक्ष की माला की ज़रूरत पड़ेगी हमें, तो वो ले जाएंगे। फिर ये देखिए इस तरह से हमें कुछ फूलों की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने ये पीले और सफ़ेद फूलों की माला ली है और कुछ छुट्टे फूल भी हैं, लाल फूल पार्वती माता के लिए, सफ़ेद फूल शिव जी के लिए, इस तरह से लिए हैं। और इसके बाद हमें बेलपत्र चाहिए होंगे। आज शिवरात्रि के पर्व पर बेलपत्र की आप व्यवस्था ज़रूर से कर लें। ये बेल फल लिया है मैंने और फिर कुछ धतूरे लिए हैं और ये भांग की कुछ पत्तियां ली हैं। अगर आपके पास भांग का पाउडर है तो आप वो ले जा सकते हैं। और ये आँख का फूल है। और इस तरह से ये सारी सामग्री मंदिर के सामने ही मिल जाती है शिवरात्रि के पर्व पर या सावन के सोमवार में। ये शिव जी के मंदिरों के सामने बड़े आसानी से मिल जाता है सारा सामान। फिर इसके बाद ये हमें कुछ श्रृंगार का सामान चाहिए होगा पार्वती माता पर चढ़ाने के लिए।
फिर ये देखिए, इसके बाद हम कुछ भोग प्रसाद भी रख लेंगे। पंचमेवा लिया है मैंने और इसके बाद ये पेठा लिया है। आप चाहें तो दूध से बनी कोई मिठाई भी ले सकते हैं और इस तरह से कोई भी फ्रूट्स ले सकते हैं, सीजनल फ्रूट्स। आप आज के दिन शिवरात्रि पर बेर का भोग ज़रूर लगाएं और इस तरह से, क्योंकि आज के दिन ज़्यादातर सभी लोगों का व्रत होता है तो कुछ ऐसी सामान का भोग लगाएं आप जो व्रत में भी खाया जा सके।
आप सभी को अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।